Hello friends, welcome to learning classes. Friends, आज है 2 जनवरी 2021 और 2 जनवरी के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे वीडियो में। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिलेगी। टेलीग्राम का मैं चैनल का नाम बता देता हूँ, एग्ज़ाम प्रिपरेशन विद मी, ये मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है। फिर रिपीट कर रहा हूँ मैं, एग्ज़ाम प्रिपरेशन विद मी। तो वहाँ से जाकर आप पीडीएफ को देख लें, उसके क्वेश्चंस को पढ़ लें। डेली मैं पीडीएफ भी अपलोड कर देता हूँ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि सारे आपको वीडियोस मिलते रहें, उसका नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। चलो शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर पहला है दोस्तों आज का, हाल ही में किस मंत्रालय ने वैश्विक प्रवासी रिश्ता पोर्टल और ऐप की शुरुआत की है? तो देखो भाई, पहला क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर है विदेश मंत्रालय, option number C. Question number पहला और क्वेश्चन नंबर पहले का आंसर है सी, विदेश मंत्रालय। विदेश मंत्रालय के द्वारा वैश्विक प्रवासी रिश्ता और आ, एक ऐप की शुरुआत की गई है। प्रवासी रिश्ता पोर्टल है और एक ऐप इसके द्वारा बनाया गया है। इस ऐप को बनाने का लॉजिक क्या है कि दुनिया भर में जितने भी भारतीय समुदाय हैं उन भारतीय समुदाय के 3.12 करोड़ लोगों को इस पोर्टल और इस ऐप से जोड़ना। ठीक है, जितने भी भारतीय समुदाय भारत से बाहर रह रहे हैं उनके 3.12 करोड़ लोगों को इसमें जोड़ना, इसका ये उद्देश्य है। अब देखो विदेश मंत्रालय की बात है तो विदेश मंत्रालय के जो मंत्री हैं, केंद्रीय मंत्री, उनका नाम है एस जयशंकर। क्या नाम है? एस जयशंकर। तो इतनी इतनी इन्फॉर्मेशन याद रखोगे इस क्वेश्चन से। आ, देखो जैसे लिखा हुआ है ministry of external affairs government of India, तो एस जयशंकर इसके मंत्री हैं। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर दो में, हाल ही में मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर कौन एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति बन गया है? देखो ये मुकेश अंबानी अभी तक एशिया में पहले नंबर के अमीर व्यक्ति थे, लेकिन इनको पीछे छोड़ते हुए दुनिया के सबसे अमीर, सॉरी एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इनका नाम है झोंग शान शान। एक्चुअल में झोंग नहीं है, जुंग है, ठीक है ना। क्या है? जुंग शान शान। ये चीन के हैं। कहाँ के हैं दोस्तों? ये चीन के हैं। अब देखो ये करते क्या हैं, इनका काम क्या है, कारोबार क्या है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये बोतल बंद पानी बेचते हैं, जैसे कि आप पानी पीते हो बोतल वाला, तो बोतल बंद पानी बेचते हैं और वैक्सीन बनाने वाली कंपनी है इनकी। एक तो वैक्सीन बनाने वाली कंपनी है और बोतल बंद पानी बेचते हैं। इनकी कुल संपत्ति कितनी है? सेवन सेवन पॉइंट एट अरब dollar, seven seven point eight अरब डॉलर इनकी कुल संपत्ति है। और ये एशिया के पहले व्यक्ति अमीर बन गए हैं। इस रिपोर्ट को किसने चालू किया है? ब्लूमबर्ग रिपोर्ट के अनुसार ये बताया गया है। तो मुकेश अंबानी कौन से नंबर पे आ गए हैं? दूसरे नंबर पे एशिया में आ गए हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। देखो ये हैं जुंग शानशान चीन के, और ये हैं मुकेश अंबानी रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, इस बात को याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर तीन है, ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़कर कौन सी टीम आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गई है? तो देखोगे आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़कर पहले स्थान पर कौन सी टीम पहुँची है? तो आंसर होगा इसका डी, न्यूजीलैंड। कौन पहुँची है? न्यूजीलैंड पहले स्थान पर पहुँच गई है, ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़ा है। ये आईसीसी की रैंकिंग है दोस्तों। आईसीसी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। क्या होती है? International cricket council. अब देखो आईसीसी की स्थापना हुई थी 1909 में। कब हुई थी? 1909 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है अभी? दुबई में है। कहाँ पर है? दुबई में है। पहले इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होता था? लंदन के अंदर होता था, लेकिन अभी इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दुबई में है। ये याद रख लेना है आपको क्वेश्चन इसके बारे में। इसके जो सीईओ हैं वो भारत के हैं मनु साहनी। क्या नाम है? मनु साहनी। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बारे में क्वेश्चन है। तो न्यूजीलैंड पहले स्थान पर पहुँच गया है टेस्ट रैंकिंग में, ठीक है। इस क्वेश्चन को आपको याद रखना है। देखो जैसे कि यहाँ पर दिखाया हुआ है, पूरी टीम है ये न्यूजीलैंड की, तो आपको याद रखना है इस क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस मिसाइल प्रणाली के निर्यात को मंजूरी दी है? तो देखो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अभी आकाश मिसाइल के निर्यात को मंजूरी दी है। आकाश मिसाइल के निर्यात को मंजूरी दी है, मतलब इसका एक्सपोर्ट करेगी, बाहर इसको भेजेगी, आ, हमारी सरकार बेचेगी इसको। तो आकाश को इस मंजूरी दी गई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर आकाश के बारे में कि आकाश 96% स्वदेशी निर्मित मिसाइल है। ये किसने बोला है? हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने बोला है कि ये 96% स्वदेशी निर्मित है और इसकी मारक क्षमता 25 किलोमीटर है, ठीक है। जमीन से, सतह से आकाश में मार करने वाली मिसाइल है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। तो देखो एक पिक्चर भी मैंने लगाई है, ये है आपकी आकाश में मिसाइल, सतह से जमीन पर ऊपर की तरफ मार करेगी, इसलिए इसको आकाश मिसाइल का नाम भी दिया गया है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में रिवर क्रूज ब्रह्मपुत्र मुकुता का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो देखो एक रिवर क्रूज ब्रह्मपुत्र मुकुता का उद्घाटन हुआ है असम राज्य के अंदर। कहाँ पर हुआ है दोस्तों? असम राज्य के अंदर हुआ है। देखो इसका उद्घाटन हुआ है नदी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। किसके लिए हुआ है? नदी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए इसका उद्घाटन किया गया है। और इसका उद्घाटन किया है असम के सीएम हैं सर्वानंद सोनोवाल। कौन है? सर्वानंद सोनोवाल, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो है ये डिब्रूगढ़ में बोली बील तक बोलीबिल पुल है वहाँ तक है ब्रह्मपुत्रा में, तो वहाँ तक ये पूरा बनाया गया है। तो इसके बारे में इतना याद रखना है। बाकी इसमें एक पॉइंट ये याद रखना है कि असम के जो गवर्नर हैं प्रेजेंट में, इनका नाम है जगदीश मुखी और असम की राजधानी क्या है? दिसपुर है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रह जाता है आपके लिए, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ। देखो ये बना हुआ है पूरे के पूरा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चन, इसका आंसर याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर छः है, हाल ही में किसे विश्व संगीत समारोह में तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जितने भी आपके लिए अवार्ड वगैरह होते हैं, सम्मान होते हैं, सब क्वेश्चंस पेपर में आते हैं। तो तानसेन पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसका आंसर होगा बी, पंडित सतीश व्यास को। किसको मिला है? पंडित सतीश व्यास को ही मिला है। और ये कौन से नंबर का तानसेन पुरस्कार था? नाइन्टी सिक्सवें नंबर का ये तानसेन समारोह था, जो किसको दिया गया है? पंडित सतीश व्यास को दिया गया है। तो देखो ये है पंडित सतीश व्यास, जिनको मिला है तानसेन पुरस्कार, छियानवेवां तानसेन पुरस्कार मिला है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। तानसेन का जन्म कहाँ पर हुआ था? ग्वालियर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? ग्वालियर में हुआ था। तो इसका ये पॉइंट भी आपको याद रख लेना है। क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने किस रक्षा कंपनी को ग्रीन चैनल का दर्जा दिया है? तो देखो ग्रीन चैनल का दर्जा किस आ, कंपनी को दिया गया है रक्षा मंत्रालय के द्वारा? तो दोस्तों इसका आंसर है एल टी कंपनी। क्या नाम है? एल टी कंपनी। देखो एल टी का यहाँ पर फुल फॉर्म क्या है? एल टी का मतलब है लार्सन और टी का मतलब है ट्रूबो, टुब्रो। लार्सन टुब्रो कंपनी है, आ, उसको ये दिया गया है ग्रीन चैनल का दर्जा। मतलब ये जितने भी डिफेंस से रिलेटेड हथियार वगैरह हैं उनको बनाने का काम करती है ये कंपनी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये आपके लिए क्वेश्चन। तो देखोगे रक्षा मंत्रालय की बात करें तो इसके केंद्रीय मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह है। कौन है? राजनाथ सिंह है। तो देखोगे ये है आपके लिए, जैसे मैंने नाम बताया था आपके लिए फुल फॉर्म लार्सन टुब्रो, ठीक है। तो इस कंपनी को मिला है ग्रीन चैनल का दर्जा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में मायिलादुतुराई किस राज्य का अड़तीसवां जिला बना है? ठीक है, मायिलादुतुराई ये किस राज्य का अड़तीसवां जिला बना है? आंसर होगा तमिलनाडु। किसका बना है? तमिलनाडु का ये अड़तीसवां जिला बना है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। अब देखो तमिलनाडु की बात है तो तमिलनाडु के सीएम कौन है इस टाइम पर? ई पलानी स्वामी। कौन है? ई पलानी स्वामी, ठीक है। और यहाँ पर गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। कौन है? बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है। तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई। तो इतनी बात आपको इस क्वेश्चन से याद रखनी है। ये जिला है, देखोगे जैसे मैंने नाम बताया था, और ये जिला बना है यहाँ का अड़तीसवां जिला बना है। कौन सा बना है? अड़तीसवां जिला बना है तमिलनाडु का। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है क्वेश्चन। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री ने किस राज्य में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? तो देखो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क स्थापित किया जाएगा असम के अंदर, ऑप्शन नंबर ए सही है इसका।
नौवें क्वेश्चन का आंसर है ए। तो देखोगे ये सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं हमारे नितिन गडकरी, उनने ये घोषणा की है कि मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की स्थापना होगी असम के अंदर। तो असम में होगी तो असम की बात कर लेते हैं। असम की राजधानी क्या है? दिसपुर है। असम के सीएम कौन है? सर्वानंद सोनोवाल है। कौन है? सर्वानंद सोनोवाल है। और असम के इस टाइम पर गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी है। कौन है? जगदीश मुखी यहाँ पर गवर्नर हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये न्यूज़, इस न्यूज़ को याद रखना है। ये है नितिन गडकरी जो हमारे सड़क और राज्य परिवहन मंत्री हैं। इतनी बात इसमें से याद रखोगे आप, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है। क्वेश्चन नंबर है नौ, सॉरी दस, हाल ही में किसने action agenda for an Atmanirbhar Bharat report जारी की है? तो देखो एक रिपोर्ट आई है जिसका नाम है एक्शन एजेंडा फॉर एन, ठीक है। और ये रिपोर्ट किसने जारी की है? डॉक्टर हर्षवर्धन ने जारी की है। किसने की है? डॉक्टर हर्षवर्धन ने जारी की है। और ये रिपोर्ट किससे रिलेटेड है? आत्मनिर्भर भारत से। किससे है? आत्मनिर्भर भारत के लिए रिपोर्ट जारी की गई है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आत्मनिर्भर भारत से रिलेटेड ये रिपोर्ट। और हर्षवर्धन कौन है? हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं। कौन है? हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं इस टाइम पर। देखोगे जैसे कि इसमें लिखा हुआ है यहाँ पर ये हर्षवर्धन है और इन्होंने ये रिपोर्ट जारी की है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में डीआरडीओ के scientist of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखो डीआरडीओ का scientific scientist of the year award अभी दिया गया है और ये मिला है हेमंत कुमार पांडे को। किसको मिला है? हेमंत कुमार पांडे को ये अवार्ड मिला है। देखो हेमंत कुमार पांडे को ये अवार्ड इसलिए दिया गया है कि उन्होंने सफ़ेद दाग जो बॉडी पर हो जाते हैं उसकी दवा खोज निकाली है कि पूरी तरीके से सफ़ेद दाग आपके ठीक हो सकते हैं और इसी कार्य के लिए इनको scientist of the year award दिया है डीआरडीओ ने। अब डीआरडीओ ने दिया है तो डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या होती है? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। क्या होती है? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन फिफ्टी एट में इसकी स्थापना हुई थी। और जी सतीश रेड्डी इसके कौन है? इस टाइम पर हेड हैं और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दिल्ली में है। तो डीआरडीओ से इतनी बात आपको याद रखनी है। देखो ये आपके लिए है जीत सत्य हेमंत कुमार पांडे जिनको ये अवार्ड मिला हुआ है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नीचे भी लिख रहा है ये सारा आपके लिए, काफ़ी पढ़ सकते हो यहाँ से। क्वेश्चन नंबर बारह है, हाल ही में किस देश ने कोरोना वायरस टीके का पहला मानव परीक्षण शुरू किया है? तो देखोगे पहला मानव परीक्षण शुरू किया गया है कोरोना वायरस टीके का, ठीक है। ये मेडिसिन की बात नहीं कर रहा मैं, टीके की बात कर रहा हूँ। तो ये किया है सबसे पहले ईरान ने। किसने किया है? ईरान ने शुरू किया है। तो देखो अब ईरान ने शुरू किया है तो ईरान के बारे में बात कर लेते हैं। कैपिटल क्या है यहाँ की? तेहरान। क्या है? तेहरान यहाँ की कैपिटल है। यहाँ की करेंसी क्या है? रियाल है। और यहाँ के इस टाइम पर जो प्रेसिडेंट है उनका नाम क्या है? अली खामूनी।
अली खामेनी, ठीक है ना, K H A M E N E I, ठीक है ना, खामेनी यहाँ के कौन है? प्रेसिडेंट है। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रख लोगे। तो ये कुछ इस तरीके का टीका इन्होंने बनाया है, ठीक है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह है, हाल ही में प्रतिष्ठित मुलाग पदक के पहले प्राप्तकर्ता कौन बने हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। देखो पहला कोई क्रिकेट खिलाड़ी है जिसे प्रतिष्ठित मुलाग पदक दिया गया है और ये दिया गया है अजिंक्य रहाणे को। किसको दिया गया है? अजिंक्य रहाणे को ये पदक दिया गया है। ये किस लिए दिया जाता है? जो जॉनी मुलाग थे उनके लिए ये पदक दिया जाता है। वो टेस्ट प्लेयर थे ऑस्ट्रेलिया के और उन्हीं की याद में ये पदक दिया जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अजिंक्य रहाणे को मिला है ये पदक। ये है अजिंक्य रहाणे जिनको ये मिला है मुलाग पदक, ठीक है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ है, चौदह है, हाल ही में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा किस राज्य में मोनपा हस्त निर्माण निर्मित कागज निर्माण इकाई शुरू की गई है? तो देखो मोनपा हस्त निर्मित कागज निर्माण इकाई शुरू की गई है अभी। आंसर होगा इसका अरुणाचल प्रदेश। कहाँ पर की गई है? अरुणाचल प्रदेश में शुरू की गई है। अब देखो अरुणाचल प्रदेश में हुई है तो अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं। अरुणाचल प्रदेश की आ, देखो ये सीएम इस टाइम पर कौन है? पेमा खांडू। कौन है? पेमा खांडू, ये सीएम है इसके। और यहाँ पर गवर्नर कौन है? बीडी मिश्रा। कौन है? बीडी मिश्रा। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर। क्या है? ईटानगर, ठीक है। ये इकाई बनाई गई है यहाँ पर, तो याद रख लेना इसको। क्वेश्चन नंबर लास्ट है आज का, हाल ही में किस राज्य ने सभी राज्य संचालित मदरसों को समाप्त करने और सामान्य स्कूलों में परिवर्तित करने के लिए विधेयक पारित किया है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन कि जितने भी मदरसे हैं उनको समाप्त करके उन्हें सामान्य स्कूलों में परिवर्तित करने का एक विधेयक पास हुआ है असम सरकार के द्वारा। किसके द्वारा हुआ है? असम सरकार के द्वारा ये विधेयक पास हुआ है। अब असम सरकार ने किया है तो असम की राजधानी क्या है? दिसपुर है। क्या है? दिसपुर है। सर्बानंद सोनोवाल कौन है? सीएम है। और जगदीश मुखी कौन है? यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है। तो ये याद रखना है, कुछ इस तरीके का मदरसा यहाँ पर होता है और इनको सबको स्कूल बना दिया जाएगा, ठीक है। आज का टुडे क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है दोस्तों। हाल ही में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के आईजी के रूप में किसने पदभार संभाला है? इस क्वेश्चन को हमने कराया है कल और इसको आप आंसर करोगे फटाफट से कमेंट बॉक्स में और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे और कराओगे। चलो दोस्तों, बाय, टाटा।